जी हाँ फ्रेंड्स, आखिर ये एमपी बोर्ड में हो क्या रहा है, ये कुछ भी किसी की समझ में नहीं आ रहा है। एक तो पहले अनाउंसमेंट किया गया था कि आपका सिलेबस कम कर दिया गया है, उसके बाद वेबसाइट पर क्लास टेंथ का ही सिलेबस अपडेट किया गया, क्लास ट्वेल्थ का सिलेबस डाउनलोड ही नहीं हो रहा। लेकिन यहाँ पर एक और नया पंगा देखने को मिल रहा है फ्रेंड, जो क्लास टेंथ का सिलेबस अपडेट किया गया था, अब उस सिलेबस के साथ भी छेड़खानी हो चुकी है। तो देखिए चलते हैं इसके लिए हम अपने डेस्कटॉप पर, यहाँ पर गूगल के सर्च बार में आपको सर्च करना है M P B S C dot N I C dot I N. देखिए किस तरीके से यहाँ पर एमपी बोर्ड की वेबसाइट पर कुछ भी हो जाता है और किसी को पता भी नहीं चलता। इसके बाद आपको यहाँ पर इस क्लोज वाले टैब पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको आना है नीचे की तरफ थोड़ा, तो यहाँ पे ये अकेडमिक सेक्शन दिखाई दे रहा है, इस वाले एरो पर आपको क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद जैसे हम क्लिक करते थे तो हम क्या करते थे, पहले सिलेबस को यहाँ से डाउनलोड कर लेते। थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है आपको और यहाँ पे ये लिखा हुआ है देखिए इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस अकेडमिक। तो इस वाले पॉइंट पर जैसे ही आप क्लिक करते थे पहले, तो क्लिक करने के बाद आपके पास ऐसा पॉपअप खुल के आ जाता था और यहाँ पर आ जाता था। यहाँ पर एक नंबर पर आता था क्लास टेंथ का सिलेबस और नीचे दो नंबर पर आता था क्लास ट्वेल्थ का सिलेबस। अब देखिए फ्रेंड, दोनों की दोनों लिंक यहाँ से हटा ली गई है हाल ही में। हालांकि वो दोनों लिंक की कॉपी हमारे पास है, उसको मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, तो वहाँ से जैसे आप क्लिक करोगे तो वो पेज पूरे के पूरे हटा दिए गए एमपी बोर्ड के द्वारा। तो अब देखिए एमपी बोर्ड के साथ कुछ और नया बड़ा होने वाला है। आपका जो सिलेबस चेंज हुआ था उसमें और छिड़कानी होने वाली है, या तो और ज़्यादा सिलेबस हटने वाला है या बिल्कुल नहीं हटने वाला है, क्योंकि दोनों लिंक यहाँ पे अपडेट की गई थी एमपी बोर्ड की वेबसाइट पर, दोनों की दोनों लिंक है वो यहाँ से हटा दी गई हैं। आपके सामने पूरा प्रूफ मैंने रख दिया है। यानी 2020-21 के लिए दो लिंक यहाँ पर आई थी, दोनों की दोनों लिंक यहाँ से बिल्कुल हटा दी गई हैं फ्रेंड एमपी बोर्ड के द्वारा। इसके लिए न तो किसी को सूचित किया गया है, न कुछ बताया गया है इसके बारे में, आखिर वो लिंक क्यों डाली गई और लिंक को क्यों हटाया गया। फ्रेंड वीडियो को सबसे ज़्यादा शेयर करना है जैसे मैक्सिमम स्टूडेंट के पास ये खबर पहुँच सके और वो इस भ्रम में ना रहे कि उनका सिलेबस कम हो गया है। अभी तक ऐसा कुछ वेबसाइट पर अपडेट नहीं किया गया है, ना ही किसी न्यूज़ चैनल पर बताया गया है। धन्यवाद दोस्तों।